दोस्तों, फिर से Afghanistan, कुछ नई खबरें हैं, कुछ नए बदलाव हैं, स्वाभाविक है विश्लेषण नया होगा। खबर है कि सीआईए के हेड ने Taliban के प्रतिनिधि से बातचीत की, लंबी बातचीत की काबुल में आके। अगला खबर है Panjshir से। यह वहां के चौ-, 34 प्रोविंस में से एक है, करीब 150 किलोमीटर Taliban से उत्तर में है। वहां पर Northern Alliance के लड़ाके इकट्ठा हो गए हैं और उन्होंने आत्मसमर्पण करने से या Taliban से मिलने से इनकार कर दिया है। जो Afghanistan के वाइस प्रेसिडेंट थे, Afghanistan के प्रेसिडेंट के जाने के बाद से, यानी अशरफ घानी के घानी के भागने के बाद से, सालेह, उन्होंने अपने आप को वहां का राष्ट्रपति घोषित कर दिया और उनके साथी मसूद से मिलके उन्होंने कहा कि वह Taliban के चैलेंज को स्वीकार करते हैं और वहां से वह नहीं हटेंगे। यह एक बहुत बड़ी खबर है। हालांकि काबुल में इतने भयानक परिस्थिति में भी महिलाओं ने प्रतिरोध का झंडा खड़ा किया है। और यह तो आपको पता ही होगा कि अमेरिका के वहां से निकलने की अंतिम तारीख इसी महीने के अंत में है और उसने निकलने में अपनी नाकामी, नाकामी घोषणा की है। कहा कि सम-, शायद संभव ना हो। इस पर Taliban की प्रतिक्रिया है कि इसके परिणाम बहुत भयावह होंगे और इसीलिए बेचैनी है अमेरिका और उसके नाटो के साथियों में। केवल वो अपनी सेना ही भगाने में सफल होना नहीं चाहते, बल्कि वहां की वैसे जनता जो कि हजारों हजार में है, जिन्होंने अमेरिकी सेना की मदद की थी, उनको भी वो निकालने का उन्होंने वादा किया था, अपने साथ लेके जाएंगे, लेकिन निकाल नहीं पा रहे। अपनी इज्जत की भी बात है। एक खबर और भी है साथियों जो मुझे अनायास ही मिला और यह बहुत महत्वपूर्ण है। इन सब अंदरूनी लड़ाई के बाद यूएस आर्मी जब Afghanistan में आई 1980 में, तो उन्होंने 1 लाख टेक्स्ट बुक बच्चों को स्कूलों में वितरण किया उनको पढ़ने के लिए। कैसे किताब थे, शुरू से लेकर बड़े तक। यह किताब बड़े भयानक थे। यदि यहां भी हम कहते हैं सबको शिक्षा, शिक्षा अपने आप में महत्वपूर्ण नहीं है। किस तरह की शिक्षा ज्यादा महत्वपूर्ण है, सुनिए।
इन लोगों ने इंडोक्ट्रिनेट करने की कोशिश की बच्चों की, पूरी की पूरी आबादी को बदलने की कोशिश की। और इन्होंने उसमें सिखाना शुरू किया कि वॉर अगेंस्ट अनबिलीवर्स यानी नास्तिकों के खिलाफ युद्ध छेड़ो। और यह एक धार्मिक काम होगा, एक रिलीजियस ड्यूटी होगा। और कौन थे उस समय? सोवियत सेना था। और ऐसे वो सारे लोग जो तुम्हारा विरोध करते हैं, उनके खिलाफ तुम लड़ो। हमारे यहाँ जैसे हिंदी में बच्चे जब पढ़ते हैं, अ से अनार, आ से आम पढ़ाते हैं, वैसे वहाँ के दरी और पोस्तु भाषा में टी लेटर है, तुर्रा, यानी उसका मतलब तलवार। मेरे चाचा के पास तुर्रा है और उससे लेकर वह जिहाद करते हैं। जी का मतलब जिहाद, ऊपर वाले उदाहरण को दे सकते हैं। इसी तरह से और भी कई लेटर लगा के उन्होंने, कई शब्द लगा के उन्होंने बच्चों के दिमाग को इस बुरी तरह, केवल बच्चे ही नहीं, युवकों के भी दिमाग में इस बुरी तरह से बात भरी। बहुत सारे आप पढ़े भी होंगे जहाँ तक कि मरने के बाद से तुम्हें परियाँ मिलेंगी, तुम आत्मघाती युद्ध के लिए भी तैयार हो। और नतीजा आप देख रहे हैं। और जब सोवियत सेना हार गई, मतलब वहाँ से हट गई, अमेरिकी सेना आई, आपको पता है उसकी कहानी, पूरी डिटेल में नहीं जाऊँगा। ये किताब तब भी मिल रहा था, हालाँकि दो हज़ार दो या तीन में जब यूनिसेफ के लोग आए, उन्होंने देखा तो उन्होंने उसे खत्म करने की बहुत कोशिश की। करीब आधा मिलियन यानी पचास लाख, माफ कीजिएगा, पाँच लाख किताबों को इन्होंने जला दिया। लेकिन तब तक Taliban भी उसको प्रिंट करके उसका फोटोकॉपी लेके बांट रहा था। 2013 तक में वो किताबें मिल रही थी, अभी भी हो रखा होगा। क्या भारत में आपको ऐसा नज़र नहीं आता? विश्व के दूसरे हिस्सों में नहीं आता? अमेरिका में नज़र नहीं आता? गोरों का राज्य जर्मनी में नाजियों ने नहीं किया था। और हम, हमारे ऐसे लोग, हमारे बच्चे, हम क्या सिखाते हैं अपने बच्चों को? हमने तो पहले ही से आधार बना रखा उनके लिए कि तुम और जाके सड़ो। कितना भी विदेश से पढ़ाए, देश से पढ़ाए, शिक्षा का ये आधार रहा तो और कुछ नहीं होगा। और इस बीच अमेरिका और क्या कर रहा है, इसी खबर से जुटा हुआ षड्यंत्र सिद्धांत यानी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी। अमेरिकी साम्राज्यवाद जब यहाँ से भाग रहा है, जैसे वियतनाम से भागा था, हालाँकि दोनों में अंतर है, कंबोडिया से भागा था, अंतर उस परिस्थिति इस परिस्थिति में, लेकिन समानता भी है।
तो उन्होंने यह बताने की कोशिश की, अभी भी कर रहे हैं। उसी के लोग एक दूसरे के खिलाफ लड़ते हैं, बताते हैं, प्रचार करते हैं कि देखो वह गलत बोल रहा, सही मैं बोल रहा हूँ। दोहा में हमारी मीटिंग हुई थी अमेरिका की, Taliban के साथ संधि हुई थी, ये इसलिए हम हट रहे हैं ताकि Afghanistan एक स्वतंत्र सार्वभौमिक देश बन सके। क्या बकवास है यार, अमेरिकी साम्राज्यवाद का दिल बदल गया। चीन से भी हो सकता है, साठ गांठ हो, पाकिस्तान से भी हो, इर्द गिर्द के देशों से भी हो, रशिया से भी हो, कुछ भी आप बना सकते हैं। एक उसका विरोध करेगा, दूसरा पक्ष लेगा, तीसरा उससे कुछ बगल में हट के बोलेगा। उनका आपस में ही तालमेल हो रहा है और हम इसमें लड़ते रहते हैं कि दोस्तों नहीं ये चीज है वो चीज है। मुख्य चीज है अमेरिकी साम्राज्यवाद यानी पूंजी का गढ़, और पूरे सात आठ खरब की आबादी जो पृथ्वी पे है उसको कब्जे में करने का आधार नाटो हो, उत्तरी गोलार्ध का खासकर दक्षिणी गोलार्ध के ऊपर एक प्रतिशत निन्यानवे प्रतिशत के ऊपर सत्ता बनाने का तरीका, यह युद्ध और इस तरह के जितने सारे चीजें, आतंक, उसके लिए जरूरत है। और इस एक प्रतिशत के साथ चार पांच प्रतिशत और लोग मिलते हैं, मजदूर वर्ग से ही मिलते हैं, एचआर वाले, IT वाले, या वैसे लंपट सर्वहारा जिन्हें नौकरी मिलने की उम्मीद नहीं, आठवीं दसवीं बारहवीं पास हो, दूसरों का झंडा उठाने के लिए तैयार है, अपने धर्म को बचाने के लिए, अपने भगवान को बचाने के लिए, गॉड अल्लाह को बचाने के लिए। कमाल है यार, जब से गॉड अल्लाह की कल्पना विश्व में आई तब से लेकर आज तक वो किसी भी धर्म का किसी भी रूप में, किसी भी देश में, किसी भी क्षेत्र में हो, इतना कमजोर कभी नहीं हुआ था। लेकिन यह कमजोरी यानी पहले के ताकत का निषेध इस कमजोरी में मतलब यह नहीं को खत्म हो रहा है, बल्कि और ज्यादा ताकत के साथ हमारे दिमाग में यहां पर भर चुका है पूंजी के रक्षा के लिए। यह केवल धर्म ही नहीं, जाति, रंग भेद, देशवाद, व्यक्तिवाद, सारे सारे के सारे हमारे ऊपर है। धन्यवाद साथियों।